डीटेल शॉप्स, मार्केट में हो या शॉपिंग मॉल्स में सही आडविटाइजिंग करना बहुत ज़रूरी है लेकिन आडविटाइजिंग करने के लिए हर बार खर्चा करने की ज़रूरत नहीं होती ज़रूरी नहीं है कि आप हर नए offers या festivals पे खर्चा करके pamphlets या banners छपवाए आज कल आप free में advertising कर सकते हो digital signage के इस्थमाँ से एक बार display लगाओ और जब चाहे जितने चाहे offers अपने खुद के advertising displays पर दिखाओ तो आज हम देखेंगे digital signage display के तीन टाइप्स और इन्हें advertising के लिए क्या से use किया जाता है शुरुआत करते है horizontal fix displays के साथ horizontal indoor displays, retail stores और shopping malls में काफी use होते हैं इन displays को shopping malls में shop के अंदर भी mount किया जा सकता है और shop के बाहर भी fix किया जाता है ये programmable displays है जिनमें store owners जब चाहे नए offers, latest collection और discounts प्रोग्राम कर सकते हैं इससे store में customer का flow भी बढ़ता है और customers बाहर से ही store के नए collection और offers के videos देखके अंदर आते हैं इसलिए customer order भी easily कर देते हैं horizontal displays कहीं सारी sizes में मिलते हैं पर 75 inch और 85 inch के displays सबसे जादा use किये जाते हैं इन displays का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा vertical fixed displays ये भी fixed displays है बिलकुल horizontal display की तरह लेकिन इनका alignment vertical है fixed displays वाल पर, partitions में या फिर pillars में भी mount किये जाते हैं जिससे बिना extra जगा utilize किये ये store को beautiful और smart store बनाते हैं चाहे clothing store हो या कोई अलग product हो इन displays से आप बाहर चलते customers को अपने latest collection और offers के बारे में direct बता सकते हो vertical displays भी कही सारे sizes में आते हैं पर सबसे जादा stores 75 inch या 85 inch displays प्रिफर करते हैं अगर आपको customized buddy displays चाये हो तो वो भी आपको इस website पर मिल जाएंगे इन displays का link भी हमने description में air कर दिया है standard displays portable सबसे आखिर में है यह standard displays standard displays की खास बात यह है कि यह fixed नहीं है यह movable displays है आप इन standard displays को जब चाहें move कर सकते हो क्योंकि यह portable displays है इन displays को आप शॉप के बाहर भी रख सकते हो अगर किसी specific clothing section का sale हो तो आप उस section में इसे रख सकते हो अगर आप किसी event और exhibition में participate कर रहे हो तो वहाँ भी standees को लेके जा सकते हो क्योंकि आप अपना सारा collection तो वहाँ लेके नहीं जा सकते हैं लेकिन इसमें आप जितने चाहे उतने videos और images ले कर सकते हो standee displays भी multiple sizes में आते हैं यहाँ आप 3 type के standees लेख सकते हो यह है 50 inch digital standee इसमें 50 inch का P3 display होता है जो एक pole पे mount किया गया है यह है 50 inch video wall standee इस display के lower section में आप brand logo आड कर सकते हो और screen पर अपने advertising videos प्रोग्राम कर सकते हो इसका stand A frame है जो पूरे display को support करता है upright position में और यह है 5.2 inch 2 feet full screen standing जिसका पूरा screen आप utilize करके advertising campaigns चला सकते हो इसका भी A frame stand है जो काफी flexible और attractive भी लगता है इन सारे products का link हमने description में एर कर दिया है अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो comment ज़रूर करना और हमारे videos पसंद आए हो तो like, share, subscribe ज़रूर करना bell icon को hit करने से आपको हमारे सारे नए videos के updates आते रहेंगे चल्ब मिलेंगे अगले video में अगर आपके ओने पम थो आपके पालन रपकी सवा ruim बालप results आपके में अगले नएम आपक सवालप सक्मेश्या